आरिफ खान, I am from The Punch Boxing Sports Rules Private Limited मैं आज आपको एक professional boxer कैसे बन सकते हैं, इसके बारे में कुछ जानकारी दोंगा कि boxer अपनी professional boxing किस तरह से जॉइन कर सकता है और boxing, professional boxing में अपना career किस तरह से बारे इस वीडियो में आपको boxing से जुड़े सभी सवालों के जवाब में बॉक्सिंग में कितना कमाया जा सकता है और boxer किन किन तरीकों से पैसे कमा सकता है इसमें कोई शक नहीं के professional boxing में सब से आदा पैसा है और world का richest sports भी professional boxing है और world के richest sports person, athlete वो भी boxer ही है जैसे के Floyd Mayweather, Manny Pacquio, इन सब को millionaire, billionaire boxing नहीं बनाया है खास करे professional boxing है इनके अलावा भी काफी ऐसे example हैं जो professional boxing से ही होकर इस मुकाम तक पहुचे है अगर आप amateur boxing में किस तरह से आना है ये सारी जान करें मैं इस वीडियो में आपको और professional boxing में कैसे rank बढ़ाया जाता है कि जितना बड़ा rank उतनी जादा कामयादी ये professional boxing ये कुछ ऐसे tips हैं जो आज मैं आपको देने जाता है तो tips by tips और step by step professional boxing की जर्णी को समाजते हैं पहला हमारा step है career in amateur boxing कि amateur boxing में किस तरीके से career in amateur boxing क्या होती है देखिए amateur boxing क्या होती है कि district level से start होती है अगर आपको amateur boxing start करनी है तो आपको अपना कोई local boxing club जोइन करना होगा जो कि आप फिर उस club के थुरू आप district championship में participate करेंगे अगर आप district championship में gold हासिल करते हैं तो आपको state tournament में जगा मिलेगी आप अपने district को represent करेंगे state tournament में फिर अगर state tournament में आपने district के लिए gold medalist जीता state में तो आपको state represent करने का मौका मिलेगा जिसका मतलब है कि फिर आप national tournament में जाएंगे फिर अगर national tournament में आपने पूरे इंडिया में gold medalist हासिल करा तो आपके doors open हो जाएंगे international competitions के लिए जैसे कि Asian competition, Commonwealth competition और आपका world competition और सबसे बड़ा Olympic competition यह जर्मी amateur boxing की शुरू होती है district से अमेचौर का सबसे अच्छा यह फाइदा गर अमेचौर में आप एक अच्छा मुकाम हासिल कर लेते हैं तो आपको government job offer होती है जितनी भी अमेचौर federations हैं चाहिए boxing की और किसी और sports की उनके थो आपको government jobs मिलती है दूसरे है कि क्या बिना एमेचौर के हम professional boxing जॉइन कर सकते हैं बिल्कुल कर सकते हैं professional boxing में आने के लिए immature खेलना जरूरी नहीं है बट आपकी practice, आपकी skills बोट highly और ज्यादा लंबा गीम है length ज्यादा लंबी है जैसे कि M.H.O.R. में 3-4 round होते हैं professional boxing में 10-10 round की fights होते हैं 12 round की fights होते हैं तो वहाँ पे ज्यादा आपको अपना stamina ज्यादा बनाना पड़ता है आपको अपनी strength ज्यादा करनी पड़ती है आपको practice ज्यादा करने है तो professional boxing थोड़ी hard है और बजाए कि M.H.O.R. अगर आप M.H.O.R. boxing खेलते हैं उलड़ी और आपने एक अच्छा record उसमें बना रखा है या आप डारेक्ट की professional boxing में भी आना चाहिए तो उसके तरीके क्या है professional boxing में minimum age जो होती है वो 17 years है आने की और इसमें आपको boxing license लेना पड़ता है professional boxer का जो कि हमारी इंडिया में काफी ऐसी organizations है जो professional boxing की organizations है आप उनके connect, उनके through connect कर सकते हैं और उनसे आपको एक boxer license की facility available होगी जैसे कि आप अपना professional boxing license ले सकते हैं और फिर professional fights पाटिसिपेट कर सकते हैं एक बार आपको professional boxing में license मिल गया तो जब आप अपनी पहली professional fight खेलेंगे उसके बाद आपकी world ranking पे आपका record चटते हैं जैसे कि box rack एक है जहांपे box rack.com अगर आप जेखेंगे वहाँ पे world के सारे fighters का record update होता है तो आप जब एक as a licensed professional boxer आप अपनी fight खेलते हैं तो आपका record box rack पे जाता है जो की world ranking platform है जितने भी बड़ी-बड़ी organization है चाहें world boxing council है world boxing organization है international boxing federation है तो यह world boxing association है यह सब का tie up box rack के साथ है इन सब के records box rack पे जाते हैं तो जब आपके record वहाँ पे जाने पड़ेंगे जब जाने लगेंगे तो धीरे धीरे आपके record की एक जितनी fights आप खेलेंगे आपका record उतना अच्छा होता जाएगा तो आपकी world ranking में 8 win और आपने 2 हारी है एक हारी और एक draw रहा तो world ranking पे आपकी 8 win एक lose और एक draw यह world ranking पे रहेगा आपका अगर आप sanctioned fight खेलते हैं the punch boxing sanctioned fight organize करती है तो इसमें आप participate करने के लिए हमें contact कर सकते हैं दूसरा जब आपका record बढ़ता है उसके बाद मैं टलाता है ranking का कि आपने यह record किन fighters को beat करके बनाया है जिस fighter की rank already आपसे अच्छी थी चाहें आप अगर इंडिया से fight करने तो दो तरह की ranking होती है एक आपकी country की और एक world की ranking होती है तो यह होता है कि आपने किस fighter को हराके अपने record बढ़ाएं कई बार ऐसा होता है कि हम जिन fighters का हमसे अच्छा record नहीं है हम उनी से खेलते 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 अपना record बनाते रहते हैं बड़ उससे आपकी फिर ranking में फायदा नहीं मिलता आपको और यह ranking आपको fight provide करने के लिए आपको help करेंगे boxing के managers promoters और जो experience coaches है coaches की guidance बहुत जरूरी है आपको एक अच्छे manager की जरूरत है जो आपको fights दिलाए अच्छी fight और आपको एक promotor की जरूरत है होआट जिसकी fight की quality जिसके events की quality बहुत अच्छी हो basiclly इसमें जो main होता है वो हुँता है promotion आपका जितना promotion होता जाएगा जितना भी promotion होगा उतना ही property नजरू में आंगे जितना ज्पांसर अपको सकते है उतने ज़्यादा लोग आपकी फाइट को देखना चाहेंगे, उतने जादा ही चैनल आप में इंटरस्ट लेगा, तो जितनी आपकी फाइट्स अच्छी होंगे, जितना आपको एक्सपोजर मिलेगा, कई बार यासा होता है कि आपकी फाइट बहुत अच्छी है, बट फाइट को एक्सपोजर नहीं मिल रहा है, दुनिया देख नहीं पा रही है, तो क्या है कि आपका टेल्नट चुपा वारे गया, इस में प्रमोटर आपकी बहुत टरेंगे, आपको एगर अच्छा प्लाटफ करने के लिए आपको लिए कि पर्स मठी देने के लिए आपकी पर्स मठी भी इस चीज में को फाइदा हो शांता करें अरो फैस को पैसे बीदेना शुरू करें आज देखे लूएड मेवदर यह मै टैशन से बहुत अच्छे जाएदा लोगों का फाईटर्स करो ताम मै bust पाइसन ही तोना जादा पैसे क्यों कमाता था है। व्लाइट मेवदर के जैसे रिकॉर्ड एक फाइडर का और है बट फ्लाइड मेवदर आज है रिचस अथलीट है। क्यों? क्योंकि फ्लाइड मेवदर की फाइट सब लोग देखना चाहते हैं। वो उसने अपना आपको इस तरीके से उसका जो प्रमोशन जिन प्रमोशन के साथ उन्हें फाइट करी है उन्होंने उसको बहुत प्रोवोट करा है एक नाम है एक ब्रैंड बन गया है इसी तरीके से वह सेम बनने के लिए आपको अच्छे प्रमोशन की जरू होते है जो आप अगर आप इंडिया से हैं तो आप एशन टाइटल के लिए फाइट करेंगे एशन टाइटल के बाद आपको वो टाइटल डिफेंड करना होता है एक पीरिएड ऑफ टाइम के अंदर जब आप एक टाइटल जीत जाते हैं उसके बाद आप वर्ल्ड चेंपेंशिप के लिए जा सकते हैं जब सक्षफफ़ एशन टाइटल डिफेंड भी कर चुके हैं और जीत भी चुके हैं तो आप फिर वर्ल्ड चैंपेंशिप के लिए उप्ट कर सकते हैं तो यह रैंकिंग और बेल्ट सिस्टम इसमें चलता है अभी इंडिया में बॉक्सिंग प्रोफेशनल ब करेंजिब दे नकिंडम थिर्म चाहें के अपको पैसा मिल सकता है अगर वप्रैसिनल बॉक्स एगर तो वर्ल्ड का रिचस के मैं मैं फिर कहना चाहुंगा और इंडिया में अब इसकी जगा बंती जा रही है तो अपनो professional boxing career choose करने के लिए आप The Punch Boxing को connect कर सकते हैं चाहे हमारे YouTube के थूँ, Instagram के थूँ, हमारे Facebook के थूँ, आप मेरे से direct connect कर सकते हैं, मेरा नाम आरिफ खान है और I wish you all the best, keep punching The Punch Boxing